इंस्टाग्राम में या बहुत ही कम आता है अभी मेल, अभी इंस्टाग्राम इतना हैवी हो गया है तो इंस्टाग्राम में ज़्यादा टेक्स्ट आते हैं। आज वेस्ट बंगाल से ही एक मुझे टेक्स्ट आया कि एक स्टूडेंट प्रेप करना चाहता है तो उसने मुझे बोला कि सर मेरे प्रीवियस कोच ने ऑब्वियसली सब कुछ को रिस्पेक्ट करना चाहिए, मैं भी रिस्पेक्ट से बात कर रहा हूँ। प्रीवियस कोच ने उनको एक किलो चिकन, दस full eggs, two two scoop whey protein and दो सौ ग्राम, टू हंड्रेड ग्राम फ़िश दिया है डाइट में। वो खा नहीं पा रहा है, लेकिन उसको खाना पड़ रहा है ठूस ठूस के। एंड कोई भी टाइम हो सकता है कि वो he is not hungry but उसको खाना है। ही हैज़ टू ईट, ऐसा है। कभी कभी तो पानी लेके, डाइजेस्टिव एंजाइम को लेके वो पूरा खाना खाता है। तो that's why मैं वीडियो बना रहा हूँ। See basically if you are a body builder and you want to compete on stage, कोई भी कैटेगरी हो, फिजिक, क्लासिक, बॉडी बिल्डिंग, कुछ भी हो, कोच, हम लोग के कोच एक कैलोरीज देते हैं कि right now you have to take two two eight double zero calories, three thousand calories, three thousand five hundred kilo calories in surplus हुए। और डेफिसिट में, डेफिसिट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, गेनिंग की बात कर रहा हूँ। तीन हज़ार, दो, ढाई हज़ार, साढ़े तीन हज़ार किलो कैलोरीज आपको लेना पड़ेगा as per your body weight and requirement and future goal. हो सकता है कि आप लोग hungry नहीं हो। सी, न्यूट्रिशन में हम लोगों को पढ़ाया जाता है और हम लोग भी ये सबको बोलते हैं, कोर्स में भी बोलते हैं कि eat if you are hungry and don't eat if you are not hungry. Basically right now I am on near about ढाई हज़ार किलो कैलोरीज मैं हूं, लेकिन sometime I eat three thousand two hundred kilo calories, sometime I eat two thousand kilo calories. कभी अगर मुझे भूख लग लगता है मैं ज़्यादा खाता हूँ, मैं 200 की जगह 220, 230 ग्राम चिकन भी खा लेता हूँ एक बार में। अगर मुझे भूख नहीं लग रहा हो तो मैं 100 ग्राम चिकन खा के छोड़ देता हूँ। अगर मुझे भूख लग रहा है तो कार्ब्स में चार रोटी की जगह मैं आठ रोटी खाता हूँ। अगर भूख मुझे नहीं लग रहा है तो मैं चार रोटी की जगह एक रोटी भी खाता हूँ। मैं कभी भी अपने गट के ऊपर ज़्यादा प्रेशर क्रिएट नहीं करता। और सही बात है, ये सब ज्ञान मार रहा हूँ, इससे पहले आपको एक चीज़ मानना होगा कि आपको अगर स्टेज में उतरना है, बॉडी बिल्डिंग करना है, तो आपको बहुत पहले से इसका प्रिपरेशन लेना होगा। आपको प्रॉपर वे से गेनिंग करना होगा, ऑफ सीजन देना होगा, फिर अपने ब्लड वर्क कराना होगा, अपने अपने ऑर्गन्स के हेल्थ क्या है उसके थ्रू जानना होगा, एंड उसके बाद आपको कटिंग पे आना होगा, आपके, आपका पोजीशन क्या है आ, अपने अपने आप के ऊपर क्या है, ब्लड वर्क क्या है, उसको ध्यान पे रखते हुए आप अपने कोच या डॉक्टर के सजेस्ट करके आप अपना जो साइकिल है, क्या ये चलाने से वो ब्लड के ऊपर और भी प्रेशर होगा या ये चलाने से जो ब्लड बॉर्डर लाइन से ऊपर आया है उसको नीचे, वो नीचे आ जाएगा। ये सब कुछ मेंटेन करके आपको ध्यान पर रखते हुए प्रेप करना है। इसके लिए आपको बस टाइम चाहिए, तीन महीने में बॉडी नहीं बनेगा, आपको कम से कम छः से आठ महीना एक प्रेप में देना होता है अच्छा खासा, जो प्रेप आपका सामने आ रहा है। अभी बात करते हैं डाइट को लेके। <clears throat> तो अगर आप, अगर कोच ने 900 ग्राम या एक केजी चिकन दिया है, पहला बात तो ये है, अगर एक केजी चिकन 10 अंडा आप 200 फिश ले रहे हो तो आपके किडनी का हालत क्या होगा, ये प्रिकॉशन के साथ ही I hope suggest किया है। अगर आप प्रिकॉशन नहीं ले रहे हो किडनी का तो बहुत ही बुरा कर रहे हो। किडनी का आप टेस्ट करवा लीजिए, ई जी एफ आर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है वगैरह वगैरह सब कुछ आप चेक कर लेना। एंड मैं ये एक बात फिर से बोलूँगा कि eat if you are hungry and don't eat if you are not hungry. Forceful, forceful अगर आप खाना देते हो बॉडी को तो वो काम पे नहीं लगता है। बहुत सारे ऑर्गन्स अपने उनके प्रॉपर्टीज के खिलाफ काम करते हैं उस टाइम पे। इसको लेके मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। आपका जो एंजाइम रिलीज होने वाला है वो नहीं होगा, आपका गट जो काम करने वाला है वो काम नहीं करेगा, आपका प्रोटीन सिंथेसिस आपका नहीं होगा अगर आप फोर्सफुली ईट करते हो तो। ठीक है, तो <clears throat> एक बात मैं फिर से बोलूंगा कि आप खा रहे हो ठीक है, अगर आपको लगे कि इस टाइम पे आप 220 ग्राम चिकन नहीं खा पाते <coughs> तो मत खाइए, 120 ग्राम खा पा रहे हैं वही खाइए। लेकिन जो आप एक्स्ट्रा 100 ग्राम चिकन खाने के लिए जो फोर्सफुली आप ईट करोगे ना, उससे आपका वो 120 ग्राम प्रोटीन जो काम, 120 ग्राम जो चिकन आप काम पे लगाने वाले थे उसका न्यूट्रिएंट्स वो भी डैमेज होगा। ये एक सिंपल तरीके से मैंने एक वीडियो बनाया, इसमें बहुत साइंटिफिकली हो, हो सकते हैं वीडियो, उसको लेके ज़रूर मैं बनाऊंगा, लेकिन मेरे पास ये आया टेक्स्ट, that's why मैंने ये वीडियो बनाया। ये वीडियो बनाना ज़रूरी था क्योंकि कभी-कभी हम लोग फोर्सफुल ईट के चक्कर में खुद के ऑर्गन्स के साथ खेल लेते हैं जो सही नहीं है। I hope ये वीडियो काम पे लगेगा एंड आप आ, सबको शेयर कीजिए कि हाँ। और सबसे <laughs> इम्पोर्टेंट बात है, बंदा बंदा सत्तर के जी का है, बंदा सत्तर के जी का है, उसका हाइट पाँच फुट चार होगा, तीन होगा शायद, तीन या चार ही बताया था मेरे को। तो सत्तर के जी या अस्सी के जी का भी हो, अगर पहला बात तो देखा जाता है कि बॉडी वेट के ऊपर आप कभी भी डाइट प्रिस्क्राइब मत कीजिए। अगर आपके पास फैट परसेंटेज चेक करने का है तो फैट परसेंटेज निकाल के लीन बॉडी मास कितना है उसके ऊपर ही आप डाइट दीजिए। प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर की तरह अगर आप रिएक्ट करोगे, प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर होने में हर कोई प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर नहीं होता कि हर कोई एक स्टेज या दो स्टेज करके एक साल या दो साल कंपीट करने के बाद तो प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर नहीं होता, उसके लिए टाइम लगता है प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर को। अगर वो खिताब आपको हासिल करना है तो आपके, आपको कम से कम लगातार कंपीट करना होगा पाँच से छः साल तक, अपने बॉडी के ऊपर काम करना होगा, ब्लड के ऊपर काम करना होगा, अपना लाइफस्टाइल चेंज करना होगा, कोच, अच्छा कोच हायर करना होगा, डॉक्टर के साथ रहना होगा, बहुत सारे चीज़ होते हैं। तो एक बात है, तो वो सत्तर के जी का बंदा पाँच फुट तीन इंच या चार इंच हाइट लेके भाई तू पचा नहीं पाएगा उतना, ठीक है। तू एक के जी चिकन खा रहा है, पैसा बर्बाद कर रहा है, उतना प्रोटीन तू नहीं ले पाएगा। पहला बात है, प्रोटीन नहीं आएगा बॉडी में तेरा, ऊपर से तू क्या ले रहा है मुझे पता नहीं। तो ये सब चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें बहुत मायने रखते हैं। अगर आपको लगे कि आप फोर्सफुल ईट करते हो, आपको खाना ही है, आपको छः मील देना ही है, आपको जैसे तैसे भी हो आपको खाना ही है, तो वो नहीं हो सकता, वो नहीं है, वो खिलाफ है, साइंस के खिलाफ है, वो अपने आ, आप अपने ऑर्गन्स के साथ खेल रहे हो। ये ध्यान ध्यान पर रखते हुए आप आगे बढ़िए और पढ़िए, पढ़िए, एडुकेटेड बनिए।